Hello friends, welcome to our channel जिसका नाम है Profit Traders. तो भैया दुनिया फुल उलझी हुई है। ओके, अब बिटकॉइन पे हम लोग बुलिश हो, हम लोग बेरिश हो, crypto market जो है वो यहाँ से ऊपर जाएगी नीचे जाएगी, कुछ समझ में नहीं आ रहा। ओके, आए दिन अगर तुम देखोगे तो इन्फ्लुएंसर्स जो है भैया वो यहाँ तो अगर कैंडल ग्रीन है तो वो सीधा एक लाख डॉलर्स पे लेके जा रहे हैं, कैंडल रेड है तो वो दस हजार डॉलर्स पे लेके जा रहे हैं। ओके, सो इस सब में हम लोग क्या करें वो आज के इस वीडियो में समझेंगे। मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो और सबसे पहले आप लोगों को होली की बहुत बहुत बधाई। अब जैसे होली में भैया हरा रंग होता है वैसे ही हरा रंग हमें हमारे पोर्टफोलियो में भी चाहिए। अब उसके लिए सबसे पहले करें तो क्या करें, सिर्फ एक बार बिटकॉइन का चार्ट देखो। ओके, सो बिटकॉइन यहाँ पे बहुत बुलिश लग रहा है और जो हमारा सबसे बेस्ट इंडिकेटर है वो भी हमें बता रहा है कि भैया पूरी दुनिया को यकीन है बिटकॉइन जो है वो यहाँ पे एक नया हाई बनाएगा, बिटकॉइन यहाँ पे हंड्रेड के पे जाएगा। ओके, सो मैंने अगर मेरी बात करें तो हम लोगों ने पहले भी ये बोला था कि भैया बिटकॉइन ठीक है, ये एक टॉप मारा, उसके बाद हम लोग रिजेक्ट हुए, हम लोग वापस इस व्हाइट लाइन को टेस्ट करते जा सकते थे जो सिक्सटी नाइन थाउजेंड के अराउंड है और फिलहाल हम लोग उसके ऊपर है, कैंडल क्लोज नहीं हुई है। ओके, टाइम अभी भी है, बट एक चीज जो बहुत क्लियर है यार, आरएसआई वो चिल्ला चिल्ला के बता रही है कि भैया अब मेरी बारी जो थी मतलब और पंप होने की वो अब खत्म हो गई, अब थोड़ा शांत मुझे भी होना है, थोड़ा शांत बिटकॉइन को भी होना है, और अगर बिटकॉइन शांत होगा तो ऑल्ट कॉइन और बाकी की मार्केट भी थोड़ी ठंडी पड़ेगी। ओके, लोग ये नहीं समझेंगे। ओके, जैसा कि हम लोग यहाँ पे थे, अगर तुम्हें याद होगा हर किसी को था बिटकॉइन नीचे जाने वाला है, आरएसआई चिल्ला चिल्ला के बता रहा था कि भैया मेरे मतलब नीचे जाने की जगह ही नहीं है। हुआ क्या, हम लोगों ने बीस हजार, पंद्रह हजार, सोलह हजार हम लोग डीसीए करते गए। क्यों? क्योंकि आरएसआई ओवरसोल्ड था। हम लोग डीसीआई डीसीए क्यों कर रहे थे, जब तुम देखोगे यहाँ पे, यहाँ से हम लोगों ने स्टार्ट किया तीस हजार से, क्यों? क्योंकि आरएसआई ओवरसोल्ड था। वो बोल रहा था कि भैया अब हिम्मत खत्म। हम लोग जब तक आरएसआई ओवरसोल्ड था बाय करते गए, उसके बाद हम लोग रुक गए। मैं बार बार वही कहता हूं कि देखो ये जो ट्रेडिंग होती है ना वो बड़ी ही सिंपल है। ओके, हम लोग सिर्फ इमोशंस में बह के इसको उलझा लेते हैं, हम लोग इसको एक पहाड़ जैसा समझ लेते हैं, बट उतना इसमें नहीं है। अगर तुम ये आरएसआई का इंडिकेटर देखते हो, ये बड़ी सिंपल सी किताब है। ओके, एक ही पेज की बुक है ये जिसको हर कोई पढ़ सकता है, लेकिन उसके बाद तुम्हें सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे दिमाग और इमोशंस पे काबू रखना है। ओके, ग्रीन लाइन के पास या ग्रीन लाइन के नीचे मतलब तुमको बाय करना है, रेड लाइन के ऊपर मतलब तुमको प्रॉफिट लेना है, बात खत्म। ओके, अब बिटकॉइन सत्तर पे जाए, बिटकॉइन सौ पे जाए, कहीं पे भी जाए, तुम्हारा पैसा तीन गुना चार गुना मतलब प्रॉफिट्स बुक करो। अब मुझे पर्सनली मेरा यहाँ क्या ओपिनियन है, मैंने पहले भी बोला, मैंने यहाँ पे प्रॉफिट बुक किया और ऊपर जाएगा मैं और प्रॉफिट बुक करूंगा। ऊपर और जाएगा कि नहीं वो मुझे फिलहाल नहीं लगता कि ये ऊपर जाएगा, क्योंकि आरएसआई बहुत ज्यादा ओवरबॉट है, मार्केट में बहुत ज्यादा ग्रीड है, तो एक वॉश आउट यहाँ पे जरूरी है। ओके, बिटकॉइन टूटा तो तुम देख सकते हो पंद्रह मिलियन डॉलर्स ईटीएफ में वापस आया। ओके, अब ट्रेडिंग की स्ट्रैटेजी ट्रेडर्स की देखे तो भैया इनके बहुत थॉट्स है, मतलब मुझे उसमें नहीं जाना, बट अगर तुम देखोगे तो ये एक फैक्ट है कि हाविंग के टाइम पे जो भी प्राइस हो उसके डेढ़ सौ दिन के बाद प्राइस जो है वो दस गुना हो ही जाता है, नहीं तो बढ़िया हो जाता है। ओके, बारह डॉलर से एक सौ सत्ताईस हुआ, साढ़े छह सौ से सात सौ साठ, तो ऑलमोस्ट तुम अगर देखोगे तो ये तुम्हें बीस से पच्चीस परसेंट के गेन्स देता है। टेन एक्स गेन्स तो चलो अब नहीं बचे उतने, ओके, बट स्टिल गेन्स मिलते हैं, बट उसके पहले थोड़ा वॉश आउट जरूरी है। ओके, सो यहाँ पे मुझे स्टिल वही लगता है कि भैया थोड़ा वॉश आउट होगा। ओके, बावन हजार बिटकॉइन जो है वो सिर्फ संडे को एक्यूमुलेट हो गए, लेकिन उससे बात नहीं बनती मेरे भाई। ये सब लोग जो है वो पूंछ की तरह लास्ट में आए हैं और इन लोगों को झड़ना ही। ओके, सो यहाँ पे थोड़ा पेशेंस, थोड़ा सब्र, तुम्हें अच्छे प्राइस में बिटकॉइन मिलेगा। और वो वजह सिर्फ आरएसआई की नहीं, दूसरी वजह है यहाँ पे फ्यूचर्स में गैप की। ओके, सो अब अगर इसे मैं शॉर्ट टाइम फ्रेम पे ले लूं, ओके, तो यहाँ पे अगर तुम देखोगे हम लोगों ने यहाँ गैप क्रिएट किया, किया गैप क्रिएट, उसके बाद क्या किया, फिल करने आए नीचे, हम लोगों ने यहाँ गैप क्रिएट किया। तुम देखो कितने दिन के बाद हम लोगों ने आके वो फिल किया। सो यहाँ से अगर मैं यहाँ जाता हूँ तो मेरे भाई बारह दिन हमें लगे, लेकिन हम लोगों ने वो गैप क्लोज किया। ओके, अभी भी हम लोगों ने गैप क्रिएट किया है सिक्सटी थ्री थाउजेंड डॉलर्स पे, तो हम लोगों को ये गैप फिल करने के लिए नीचे आना ही है। सो अगेन मैं वही कहूंगा, थोड़ा पेशेंस रखो। तुम लोगों ने अगर हमारे साथ बाय किया था तो ये टाइम प्रॉफिट्स लेने का है, ये बाय करने का नहीं है। और अगर तुम लोगों ने बाय नहीं किया तो मेरे भाई ये वो टाइम नहीं है। ओके, altcoins में ट्रेड लो, बट वो क्या कहते हैं कि अभी तुम्हें बहुत सारे लोग फंडे देंगे कि भाई सौ के पे जाएगा, दो सौ के, पाँच सौ के, यहाँ से भी बाय करोगे तो बहुत ऊपर जाएगा। वो सब फिजूल बातों में मत फंसना। ओके, वो हम लोगों ने देख लिया दो से तीन साल की मार्केट में कि ये बातें सच में बकवास है और ये बकवास ही रहेंगी। ओके, अब ऑल्ट कॉइन में ट्रेड्स ले तो कौन सा ऑल्ट कॉइन, उसमें अगर तुम देखोगे तो आज हम लोग बात कर रहे हैं एक मीम टोकन की जिसका नाम है स्लर्फ। दो बार ये टोकन हम लोगों ने पचास सेंट्स पे बाय किया, दोनों बार हम लोगों ने नब्बे सेंट पे बेचा। ओके, अब फिलहाल पहले मैं तुम्हें थोड़ी इसकी स्टोरी बता देता हूँ क्योंकि हम लोगों ने कभी इस पे इतना डिटेल में डिस्कस नहीं किया है। सो मेरे भाई ये अभी सोलाना के ऊपर नया मीम टोकन है। इसके डेवलपर ने अच्छा खासा प्री सेल में पैसा जोड़ा, वो जोड़ने के बाद उसने अब ये मार्केटिंग स्ट्रेटजी है या वो मीडिया स्टंट है या फिर वो सच में गधा है, उसने अच्छी खासी लिक्विडिटी जो थी, जो प्री सेल वालों को मिलनी थी, उसने वो बर्न कर दी। ओके, जिससे इसकी सर्कुलेटिंग सप्लाई जो है वो सिर्फ और सिर्फ 500 मिलियन रह गई। डेवलपर्स के पास या टीम के पास कोई फूटी कौड़ी का भी टोकन नहीं है, सब मार्केट में है। ओके, तो वो हम पे डंप नहीं कर सकते। ओके, अब इनकी वेबसाइट पे जाओगे तो बहुत ही भद्दी वेबसाइट। ओके, इनके ट्विटर पे जाओगे तो कम्युनिटी अच्छी खासी हो गई है। अब ये मीम कैसा है, अगर तुम्हें याद होगा तो मैंने हमेशा बोला था पेपे ऊपर गया गिरेगा लेकिन वापस जरूर आएगा, क्योंकि पेपे सच में फनी था। ओके, Doge शिब अब ये दोनों खत्म हो गए लेकिन स्टिल टॉप के ऊपर बैठे, क्यों? क्योंकि अब लोग होल्ड करके रखे उनको तो वो बेच ही नहीं रहे, जिसकी वजह से वो गिर भी नहीं रहा। ओके, बट अगर ये टोकन तुम देखते हो या फिर ये मीम देखते हो, ये मीम सच में फनी है। ओके, तो जैसे पेपे हम लोगों ने देखा, तो अगर मीम फनी है, मीम का मतलब ही वही है, अगर वो फनी है तभी तुम उसे बाय करोगे, तभी उसको मीम बोलेंगे। सो ये बड़ा जबरदस्त है। ओके, और कुछ कुछ तो भैया ये लोग अपना एलॉन मस्क से भी अपना थोड़ा टाका जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, जिसकी वजह से तुम देखोगे आज ये टोकन जो है वो सैंतीस परसेंट ऊपर। और हम लोगों ने अभी फिर मतलब अगर तो पता नहीं तुम लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप में हो कि नहीं, अगर होते तो तुम लोगों ने भैया फिर से उसे एकदम पचास सेंट्स के करीब बाय किया होता और आज तुम जो है वो क्लोज टू छत्तीस सैंतीस परसेंट के प्रॉफिट्स में होते। ओके, सो अगर नहीं किया है तो मेक श्योर ग्रुप ज्वाइन करो, यूट्यूब तो तुम्हें डेफिनेटली फॉलो और सब्सक्राइब करना ही है। ओके, अब बात करें उन लोगों की जिन लोगों ने पचास सेंट्स पे बाय नहीं किया, या उन लोगों की जिन लोगों ने पचास सेंट्स पे बाय किया था उनका क्या। सो यहाँ अगर तुम देखोगे तो ये बहुत ही जबरदस्त कप बना रहा है। ओके, हम लोग प्रॉब्ली एक हैंडल भी देखेंगे इस कप का, उसके बाद इसका ब्रेकआउट। ओके, तो अभी भी ये जो है वो 93 सेंट्स के पास जाएगा। सो फिलहाल हम लोग जो है वो 80 सेंट्स के पास है। ओके, सो 80 से 93 जहां हमें प्रॉफिट लेना है वो 15% का प्रॉफिट है। ओके, सो उन लोगों ने जिन्होंने बाय नहीं किया, मेरे भाई मैं कहूंगा पहले तो फाइनेंशियल एडवाइस बिल्कुल नहीं है, बट अगर तुम्हें दस रुपए का बाय करना है तो अभी फिलहाल दो रुपए का ही करो। ओके, वजह क्योंकि हम लोग बिटवीन में है वो रेंज के, तुम देखो ये क्लोज टू नाइनटी, इसको ना एक बार डिलीट करता हूँ। हाँ, तो अगर तुम देखोगे तो ये 88 सेंट्स जो है वो आज ऑलरेडी टेस्ट करके आ चुका है। ओके, फिलहाल वापस ऊपर टेस्ट करने जा रहा है तो ये 92 सेंट्स को डेफिनेटली टेस्ट करेगा। बट मैं वही कह रहा हूँ कि अगर तुमने बाय नहीं किया तो फिलहाल थोड़ा सा ही करो। ओके, 92 के बाद अगर ये ब्रेकआउट देता है तो भैया ऑल इन, और नहीं देता है तो जैसा कि मैंने कहा 78 सेंट्स के अराउंड या 76 75 सेंट्स के अराउंड भर भर के एक्यूमुलेट कर लो। ओके, मीम सच में फनी है, और मैं वही कह रहा हूँ जब बिटकॉइन नया हाई बनाएगा ना तो ये वो टोकन होगा जो प्रोबेबली हमें यहाँ कहीं देखने को मिलेगा। ओके, सो टॉप 50 के अंदर, और अगर ये टॉप 50 में आता है तो मेरे भाई यहाँ से तुम जो है वो इजीली अपने पैसे को टेन एक्स करोगे बहुत आराम से। और गलती से अगर ये शिब और Doge के बराबर हो जाता है ना, तो एक एक टोकन जो है वो अड़तीस डॉलर्स का होगा। फिलहाल कितने सेंट्स का है? अस्सी सेंट्स का। अड़तीस डॉलर्स कितने गुना हो गया ये तुम हिसाब लगा लो। ओके, बट अगेन मीम है तो पैसा बहुत संभल के है, क्योंकि जब तक फंडामेंटल्स नहीं है तब तक तुम्हें होल्ड करने का कॉन्फिडेंस भी नहीं आएगा। बड़ा सिंपल सा लॉजिक है। अब तुम देखो कोर की मैंने बात की थी कि मैं कोर में ऑल इन हूँ, राइट। सो अगर आज तुम कोर का एक बार चार्ट देखोगे, वो चाहे गिरे चाहे वो उठे, तुम बिंदास उसमें कॉन्फिडेंट हो, क्योंकि तुम तुम्हें उसके फंडामेंटल समझते हैं। और फिलहाल वो एक अच्छे खासे प्रॉफिट में रखा है उसने हमें। ओके, तो तुम ये देखोगे जो उसकी प्रीवियस रेजिस्टेंस थी 81 सेंट्स की, वो तोड़ चुका है, 90 सेंट्स के पास वो है, वो रीटेस्ट करेगा 81 को और डेढ़ डॉलर्स की तरफ। सो बाय नहीं किया है तो एक परफेक्ट अपॉर्चुनिटी है, बिल्कुल मिस मत करना। और बाय किया है तो मेरे भाई डेढ़ डॉलर जो है वो अपना प्रॉफिट टेकिंग जोन है। ओके, बाकी अगेन ग्रीड में मत जाओ, थोड़ा शांत और धीरे से बाय करो जब मार्केट गिरे तब। ओके, तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। तुमसे कल मुलाकात होगी दोस्तों। Thank you so much.